महराज जी के समय पे यहां कभी सेर भी आय करता था जो यहां के लोग है बताते हैं तो हम आपको वहां कभी नजारे दिखा रहे हैं आईए देखिए कैसे पाने इन फथरों के नीचे से निकल रहा है और वहां पर कुछ लोग इंज्वाय कर रहे हैं हलो फ्रेंड्स मैं आपका आरके व्लोग अमरपाड़न यूट्यूब से आपको वेलकम है एक नएव वीडियो में फ्रेंड्स बतार जाओंगा आज हम आपके महनगरी के पीछे 10 किलमेट दूर पे रामपुर आस्रम श्री श्री 118 श्री निलकन स्वामी जी महराज जी का बह बहुत ही पुराना राधा क्रिश्न की मंदिर बनी हुई है तो हम आपको यहां का बहुत ही सुन्दर का दुरस्त दिखाएंगे साथ ही हमारे सब यहां पर मिले हुए हैं कुछ आपको बात बताएंगे यहां के बारे में तो बताएंगे यहां के बारे में तो बताएंगे यहां बहुत हब लखते हैं और भुले नाथ का भी मंदिर है श्रीकिष्ण जर्माष्टमी का कारक्यम के रूप में आज यहां बहुत बड़ा कारक्यम मना जाता है साथ देख सकते हैं महुत बड़ी यहां दुकाने लगी हुई हैं मेला जैसा लगा हुआ है तो हम आपको अंदर का द्रस दिखाएंगे प्लिस आप हमारे चनल में बने रहें और सब्स्ट्राइब करें आरके प्रोग अमरे पड़ेश्टमी चनल को फ्रेंस देख सकते हैं कित प्राचियन रामपुर आश्रम जो आपके मैहर से 10 किलमेटर दूर पे यह मिलेगा आपको और यहां दे सकते हैं फलके भी यहां पर दुगाने लगी हुई हैं और यहां बहुत सा स्रधालू आते हैं और आज स्रीकेस जनमाश्क्मी का त्योहार है उस कारण से आज बहुत ह कारकम हो रहा है तो फिन दे सकते हैं आज के कारकम पे जो जनमाश्क्मी का कारकम है इस कारकम पे बहुत ही ज़्यादा भीड यहां है और है तरह की दुपान आपको यहां दिखेंगी पर फल पूल से लेकर के निष्ठान कभी प्यास्ता है यहां पर है यह पहला गेट है फ्रेंड्स आप में इसकी गेट को क्रॉस करेंगे और अंदर का नजारा दिखाएंगे जो बहुत ही सुंदरता के द्वारा भरा हुआ है यह दखिए यहां पर आप्तो दिखेंगे आपको च्यंब हैं पोर रहे हैं परसादे धारा चारहिएं- और यह का परानि मधिर होनय हुए था बहुत बड़े छेत्र में पहला हुआ है यहां का पवित्र धाम जो राधा कृष्ण के पवित्र मूर्तिया यहां पर है प्रेंड्स जैसे की हम आपको आज राधा कृष्ण जी का पवित्र मंदिर को घुमाने के लिए आए हैं जो आज जन्मास्टमी का त्योहार पे बहुत यादा भीर यहां पर है सादे सकते हैं बहुत ही बिसाल का यह पीपल का पेड़ भी यहां पर मिलेगा और यह दूसरे गेट है और इस दूसरे गेट के हम अंदर चलेंगे और वहां का नजारा को दिखाएंगे आईए तो फ्रेंज इस गेट के अंदर आते ही आप दे सकते हैं किते साथ सरधालू यहां पर आज दर्सन के लिए आए हैं रादकरशन की तो हम भी अंदर चलेंगे और वहां का नजारा आपको दिखाएंगे तो फ्रेंज हम आज इस मंदिर में आचुके हैं जो रादकरशन की बहुत पुराणी मंदिर है पूरा यह चबुतर आपको दिखेगा यहां पर आराम करते हैं पूरा नेलकंड महराज जो तफस्य करके यहां का पूरत्रका बढ़ाए हैं और स्रीराधा किसी मंदिर भी आपर है अम आपको दिखाएंगे पूरिया यह रहे हैं आपको दिखाएंगे आपको दिखाएंगे आपको दिखाएंगे चलते हैं फासद ने आपको लेगा से आज प्रेंटे सकते हैं जो नाच घ्रूम करके आज खुपी मना रहे हैं क्योंकि आज प्रिस्म का जन्म दिन है आज के लिए बारा बज़े रात को क्योंकि जन्म हुआ था और आज सब दालू उनी के जन्म दिवस पे आज कुशी पे नाच जूम करके आज का तार्गन को बना रहे हैं तो फ्रेंड बताना चाहूंगा ये मूरत जो दिख रही है स्वामी नीलगंद महराजी का है कि दे सकते हैं कि इसनी सुंदर मूरत बनी हुई है यह लुक्त बोथ सुंदर यहां पर मंदिल बनाय गया अभी जलते हैं यह जो इस्थान है जो यह पर बैठक बना हुआ है यह श्वामी जी नीलकंध महराजी का यह बैठक हुआ करता था यहां पर वो रहा करते थे तो चली जलते हैं आगे आपको दिखाते हैं сейчас में देखिए फुरा को हम यहां का इंड़ार दिखाए तो फ्रैंड्स बता चाहूंगा ये बहुत ही पुरानी मंदिर में प्राध किषुजई की बहुत ही पुरानी आपको शुरत दिखेगी देख सकते हैं किती सुन्दर तरीके से सजाएगा है आज श्रीकेश मुझी का जन्म हुआ है उसी की खुषी में आज कारकेम पे बहुत ज्यादा संथ्या पे आज भरक्त गन आयो है तो फ्रेंड्स यही मंदिर से होते हुए हम अंदर ही अभी यह उपर चलेंगे और उपर देखते हैं या दिखते हैं आपको देशक्ते हैं यह एक आपको मासार्दाली का यहां पर तस्वीर आपको रखी दिखी हुई है कलिए ठीटें चलते हैं के लिए तेकिए बैंस अन्याड़ा पर स्था रहे हैं बहुत यादे स्वीर आलु यहां पर है यह जैस री गड़ेस गड़ेस भगवान भी यह आपर है तो फ्रेंट्स अभी हमने आपको राधा किसनी का दर्सन कराया साथ ही निलकंठ महराजी का दर्सन कराया फ्रेंट्स आप मेरे कमेंट बहुत निरूत आएगा कि वीडियो कैसे लगी आपको तो फ्रेंट्स बताने का हूंगा आपको कि निलकंठ महराज जी के समय पे यहां कभी सेर भी आया करता था जो यहां के लोग हैं बताते हैं तो हम आपको वहां कभी नजाड़ा दिखा रहे हैं आपको अंदर के नजाड़ा दिखाऊंगा आपको वहां सकते हैं अभी चलेंगे गुफा के अंदर वागवा फ्रेंड्स बताने चाहूंगा यहां पर गुफा जैसा ही है और अन्हेल आपको दिख रहा होगा लेकिन काफी सकरा जगा है जो की जानवरों के लिए बैठने क तो फ्रेंड्स अभी हम आपको बहुत पुरानी मंदिद जो शिवजी की है वहां के लिए चलेंगे वहां भी बहुत सुनदर्ता आपको दिखेगी आपको चलते हैं दोगी यहां भक्त गड़ भी बहुत सारे आए हुए हैं और ऐसे ही हमेशा यहां हुजूम लगा रहता ह हैं जो यहां के स्रधालू है चलते हैं यहां के लिए आईए तो फिर्ट बताने चाहूंगा यह शिवजी की बहुत पुराणी मंदिर जो यहां पे आपको दिख रही है है और नाग राज भी बैठे हुए है आप देख सकते हैं यह देखिए बहुत पुराणी यह शिवलिंग रखा हुआ है और बहुत सुंदर ता यहां पर आपको दिख रहा है देखिए बहुत अश्रधालू यहां पर है जो पूजा अश्वना करके अपरेट शाएं और तो फिन्स दे सकते हैं इसके बहुत पुराणी मंदिर के नीचे से यह पाने कैसे निकल रहा है आप सो सकते हैं यह पानी यह कुल में जा रहा है और यह कुल से कहां जा अब इसकी आंकार यह नहीं है पके हम दिखाना चाहेंगे आपको यह आपको पाने इस मंदिर के वीनिक से तो कैसे निकल रहा है अब हम भी चलेंगे नगदीग में तो फ्रेंज दे सकते हैं बहुत ही अनोख्य अनोख्य चीज यहां पर आपको दिखेंगे एक यह कुंद दिखे रहा है जो पाने फपनी तहां से निकल रहा है और आपको यह दिखा हो फ्रेंज आपको फ्रेंज दे सकते हैं यह कुंद दिखे रहा है आपको और यह कुंद की कुन्द बना हुआ है दे सकते हैं और बरसाद की टाइम पे बहुत ही सुन्दरता यहां पर आपको नजार आता है देखिए कैसे पाने इन पत्थरों के नीचे से निकल रहा है और वहां पर कुछ लोग इंज्वाय कर रहे हैं तो फ्रेंस जैसे कि हमने आपको आज मिसार्दा मंदिर के पीछ से रामपूर पाठा नामक पहाड के अंदर जो है यह शनिल गंड महराजी का बहुत ही आसरम है पुरान आसरम है और क्रिश्न और आधा जी का बहुत पुरान मंदिर हम आपको दिखाए हैं तो फिरिज कमेंट बोक्स में जरूरू बताएगा कि हमारे वीड स्क्राइब परेगा तो प्लिस मिलते अगली वीडियो में जिता के लिए अब दा ख्या लखेगा ओके बाई